नमस्कार दोस्तों दोस्तों यदि आपने भी अपने फोन को पूरा reset कर दिया है, reset मार दिया है, पूरा डिलीट कर दिया है, तो दोस्तों कैसे आप वापस अपने Play store ki id कैसे आप वापस बना सकते हैं, आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। यदि आपको भी जानना है तो वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। तो दोस्तों मैं हूं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपने Play store ki id बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखिए Phone reset hone के बाद आपको कुछ इस प्रकार का नजर आ रहा होगा। तो यहाँ पर अपने Play store ki id बनाने के लिए आपको यहाँ पे साइन इन पे क्लिक करना होगा। जैसे साइन इन पे क्लिक करते हैं, साइन इन पे क्लिक करने के बाद अब आपको देखिए आपकी ईमेल आईडी मांगी जाती है। अब क्या होगा कि आपने Phone reset करने से पहले जो आपने अपने Play store के अंदर ईमेल आईडी डाल रखी थी उसी ईमेल आईडी को यहाँ पर आप डाल सकते हैं एंड वापस आप नेक्स्ट कर सकते हैं। यदि आप अपने ईमेल आईडी को भूल चुके हैं तो मेरी एक वीडियो है, उस वीडियो को देखकर आप अपनी उस पुरानी ईमेल आईडी को भी वापस प्राप्त कर सकते हैं। और आप फिर भी नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं तो आप अपनी नई ईमेल आईडी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना होता है। यहाँ पर देखिए क्रिएट अकाउंट पे, फिर यहाँ पे यहाँ पे आपको फॉर my self first वाला ऑप्शन पे सिलेक्ट करना होता है। एंड फिर यहाँ पर देखिए आपको अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम ऐसे लिखना होता है और लिख के फिर आपको जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे फिर आपको अपना मोबाइल नंबर देना होता है। एंड मोबाइल नंबर देने के बाद ये सब कुछ करने के बाद आपकी एक गूगल आईडी यानी कि ईमेल आईडी बन जाती है। एंड फिर आप उसका पासवर्ड बना लेते हैं एंड फिर वापस आपको यहीं पर सेम जगह पे आना होता है। तो चलिए मेरे पास ऑलरेडी ईमेल आईडी पड़ी है और मुझे याद भी है तो मैं अपनी यहाँ पर ईमेल आईडी डाल देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैंने ईमेल आईडी डाल दी। फिर यहाँ पे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा अब मुझसे पासवर्ड पूछा जाएगा। यदि आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो भी मैंने एक वीडियो बना रखा है कि पासवर्ड कैसे वापस अपना पता करें। तो यहाँ पर आपको अपना पासवर्ड दर्ज करना होगा। चलिए मुझे याद है, मैं पासवर्ड दर्ज कर लेता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने पासवर्ड दर्ज किया। पासवर्ड दर्ज करने के बाद वापस यहाँ पर हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे पासवर्ड सही होगा तो अपने आप हमें आगे बढ़ा दिया जाएगा। तो ये पासवर्ड बिल्कुल सही है। एंड यहाँ पे टू स्टेप वेरिफिकेशन लगा हुआ था मेरी ईमेल आईडी के अंदर, तो मैं वापस यहाँ पे देखिए इसके ऊपर क्लिक करके to step to step verification को वेरीफाई कर लेता हूँ। एंड यहाँ पे अभी ओ टी पी आएगी, अपने आप वेरीफाई हो जाएगा मेरे सिम के अंदर ही। अभी मतलब मेरे फ़ोन में वो सिम लगा हुआ है तो यहाँ पर अपने आप वेरीफाई हो जाएगा। एंड यहाँ पे सब कुछ हो गया। फिर आपको यहाँ पर टर्न ऑन बैकअप पे क्लिक कर देना है एंड फिर यहाँ पे I agree पे क्लिक कर देना है। एंड ये करने के बाद आपको आना है एंड फिर यहाँ पे देखिए अब देखिए गूगल सर्विसेज ऐसे करके लिखा हुआ नजर आएगा। एंड फिर यहाँ पे आपको आना है, फिर थोड़ा नीचे आएंगे, फिर यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। एंड फिर यहाँ पे देखिए आपकी Play store ki id यहाँ पर बन चुकी है, यानी कि आप अपने Play store में अब आप आ चुके हैं और अब आप अपने Play store के माध्यम से कुछ भी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। देखिए अभी अभी Play store मेरा ओपन होगा, थोड़ी देर वेट कीजिए।
यहाँ पे देखिए मेरा Play store ki id अब बन चुकी है और यहाँ पर play store मेरा बन चुका है और ओपन हो चुका है एंड सब सारे गेम और ऐप नजर आने शुरू हो चुके हैं। ये दोस्तों यही तरीका है Phone reset hone ke bad आप अपने कैसे Play store ki id बना सकते हैं, आपको इस वीडियो में मैंने बता दिया है। ये दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। ये दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी और वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। ये दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।